Namaskar dosto, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Vinay Murtikar पर। तो फ्रेंड कैसे हैं आप? I hope कि आप सब मस्त होंगे। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको माँ सरस्वती जी के हाथ और पैर की अंगुली बना के दिखाएंगे। तो दोस्तों देरी किस बात की, चलते हैं वीडियो में, let's go. तो दोस्तों आप देख सकते हैं इस प्लाई के ऊपर अपने हाथों से मिट्टी को बेल करके अंगुली बना रहे हैं। तो दोस्तों कुछ इस तरह से थोड़ी थोड़ी मिट्टी लेकर के अंगुली के आकार में वेलेंगे और फिर उसको जो हमारे पास बैम्बो टूल्स है उसकी मदद से उसमें नाखून का डिजाइन करेंगे। फिर उसके बाद में माँ सरस्वती जी की मूर्ति में अंगुली सेट करेंगे। तो दोस्तों आप देख सकते हैं किस तरह से हम यहाँ पे अभी अंगूठा है तो अंगूठे में जो है हम अपना जो हमारे पास बैम्बो टूल्स है उसकी मदद से डिजाइन कर रहे हैं। कहने का मतलब ये है कि अंगूठा बना रहे हैं। और अब दोस्तों आप देख सकते हैं हमारे दोनों अंगूठे जो है वो बन चुके हैं। यह देखिए दोस्तों हमारे दोनों अंगूठे बन के रेडी हो चुके हैं। और अब उसके बाद में हम आपको आशीर्वाद वाली अंगुली बना के दिखाएंगे। यानी जो अंगुली बनाते हैं आशीर्वाद की मुद्रा वाली, उन सभी अंगुलियों में जो है हम अपनी लकड़ी की मदद से कट कर रहे हैं। और कट करने के बाद में फिर इन सभी को जोड़ेंगे और जोड़ने के बाद में सेट करके दिखाएंगे। दोस्तों हम यह सीरीज चला रहे हैं और इस सीरीज के माध्यम से माँ सरस्वती जी की मूर्ति बनाने का पूरा प्रोसेस हम आपको दिखा रहे हैं और हमारी वीडियो भी निरंतर स्टेप बाय स्टेप आ रही हैं। तो अगर आपने हमारी पिछली वीडियो को वॉच नहीं किया है तो आप हमारे चैनल पर जा कर के वॉच कर लीजिए, आपकी समझ में आ जाएगा। तो दोस्तों अब आप देख सकते हैं यहाँ पे ये अंगुली जो है आशीर्वाद वाली हमने बना के रख दिया है। तो दोस्तों हम किसी भी देवी और देवता की मूर्ति बनाते हैं तो उनके जो आशीर्वाद देने की मुद्रा होती है वो दाहिने हाथ की होती है। दाहिने हाथ से आशीर्वाद देते हैं और बाएं हाथ से कुछ पकड़ने की मुद्रा बनाते हैं। तो आप देख सकते हैं जो दाहिना हाथ है उसकी अंगुली जो है हम मोल्ड से निकाल रहे हैं, क्योंकि क्या है माँ सरस्वती जी की मूर्ति में मैंने बीड़ा बना रखा है, तो उस बीड़ा को हम पकड़ाएंगे माँ सरस्वती जी को, तो वही अंगुली हम यहाँ पे बना रहे हैं।
तो दोस्तों अब आप लोग देख सकते हैं, अब हम यहाँ पर पैर की अंगुली मोल्ड की मदद से छाप रहे हैं। दोस्तों आपको तो पता ही होगा कि इस बार जो मैं माँ सरस्वती जी की मूर्ति बना रहा हूँ, इसमें मिट्टी का कपड़ा पहनाया हूँ। तो मैंने मिट्टी का कपड़ा पहले से ही पहना दिया है। तो इसके लिए माँ सरस्वती जी का एक ही पैर दिख रहा है, एक तो कपड़े के अंदर है, तो जो पैर दिख रहा है वही पैर लगाएंगे, अंदर वाला तो लगा नहीं पाएंगे। तो इसलिए यहाँ पे देख सकते हैं आप, मैंने एक ही पैर जो है अपने मोल्ड से छापा है। और अब आप देख सकते हैं थोड़ा सा वहीं पे मिट्टी चिपका रहे हैं और मिट्टी चिपकाने के बाद में मिट्टी की ही मदद से उसमें हम पैर चिपकाएंगे और ब्रश से चिपकाने के बाद में उसकी फिनिशिंग कर देंगे। तो दोस्तों अब आप देख सकते हैं सरस्वती पूजा बिल्कुल नज़दीक आ चुका है और बहुत जगह तो ऐसा भी है कि मूर्तियाँ पेंटिंग हो चुकी हैं, पर अब अभी जो है हमारी मूर्ति में काफ़ी काम अधूरा पड़ा है, लेकिन कोशिश है कि हम सरस्वती पूजा तक मूर्ति कंप्लीट कर देंगे। तो आप देख सकते हैं किस तरह से मैंने पैर की उंगली जो थी उसे सेट कर दिया है और अब हाथ की उंगली यहाँ पे सेट कर रहे हैं। दोस्तों यह देखिए हाथ की उंगली लगा रहे हैं। तो जो मैंने हाथ से बेल के बनाया था वो चारों उंगली मैंने सेट कर दी है और अब उसके बाद में आगे ये अंगूठा लगा रहे हैं। दोस्तों हमारा अंगूठा भी लग चुका है और अब उसके बाद ये जो अंगुली मैंने मोल्ड से छापा था वो अंगुली आपको लगा के दिखा रहे हैं। यह देखिए दोस्तों, यह अंगुली हमने मोल्ड से छापा था और यहीं पे इसके बगल में अंगूठा सेट करेंगे तब ये पकड़ने वाली मुद्रा में बन जाएगा। तो दोस्तों अब आप देख सकते हैं यह जो है हमारा अंगुली यहाँ पे सेट हो चुकी है और अब जो इनकी माँ सरस्वती जी की गादी होती है उसको भरने के बाद में यहाँ जो हाथ में रेखा होता है उसे काट रहे हैं। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही। अब मिलते हैं हम आपको किसी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय माता दी। आप स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और अपना और अपनों का ख्याल रखिए। जय माता दी।